नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। UPTET 2021 के लिए मॉडल पेपर हम आपको करा रहे थे। मॉडल पेपर चार जो है हम देख रहे थे। इससे पहले हमने बाल विकास और हिंदी के टोटल 60 प्रश्न देखे थे। साइड में आई बटन पिछला वाला वीडियो आपको मिल जाएगा। आज हम देखेंगे मॉडल पेपर चार के पर्यावरण और संस्कृत के 60 प्रश्न, जिसमें पर्यावरण से स्टार्ट करते हैं। चलिए शुरू करते हैं प्रश्न नंबर 121 से। पहला प्रश्न है कि प्राथमिक कक्षाओं में पर्यावरण अध्ययन के लिए इनमें से सभी सामान्य उपागम का अनुपालन किया जाना है, केवल इसे छोड़कर। तो किसका अनुपालन नहीं किया जाना है ये यहाँ पर पूछा गया है। मूर्त से अमूर्त या फिर सरल से कठिन, स्थानीय से वैश्विक, अमूर्त से मूर्त। और नीचे ऑप्शन भी दिए हैं, केवल दूसरा, केवल चौथा, पहला दूसरा या दूसरा और तीसरा। आंसर की बात करते हैं तो केवल अमूर्त से जो मूर्त है ये आपका प्राथमिक कक्षाओं में नहीं यूज होता है, क्योंकि प्राथमिक कक्षाओं में यूज होता है मूर्त से अमूर्त। जो प्राथमिक स्तर के बच्चे हैं उनकी इतनी नहीं क्षमता होती है कि जो अमूर्त जो चिंतन है या अमूर्त वस्तुओं के बारे में सोच विचार कर सकें, तो इसलिए अमूर्त से मूर्त जो ये उपागम है इसका अनुपालन यहाँ पर नहीं होगा प्राथमिक कक्षाओं में। बाकी इसे छोड़कर बाकी सभी आपके सही हैं कि मूर्त से अमूर्त, सरल से कठिन, स्थानीय से वैश्विक। तो आंसर हो जाएगा केवल चौथा जो है वो इसे छोड़कर, तो बी वाला आपका आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न 122 है कि भारतीय संविधान कितने शब्दों से जो है वो बना हुआ है? चालीस हजार, साठ हजार, अस्सी हजार या फिर एक लाख बीस हजार। बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं ऑप्शन एबीसीडी में से, तो आपका ऑप्शन अस्सी हजार बिल्कुल सही होगा। अस्सी हजार शब्दों से भारतीय संविधान बना हुआ है। इसको जो है वो देहरादून से प्रकाशित किया गया था। इसका निर्माण करने वाली संविधान सभा की जो चिन्ह है, मुहर है, वो जो है वो हाथी थी। कुछ ऐसे पॉइंट है जिनको आपको पता होना चाहिए। अगला देखते हैं 123 प्रश्न, एक अध्यापक को कक्षा चार के विद्यार्थी जो हैं उनको हमारे देश के भोजन की सांस्कृतिक विविधताएं जो है वो पढ़ानी है। इस विषय को पढ़ाने के लिए सर्वोत्तम विधि जो है इनमें से कौन सी होगी? अब इस टाइप के क्वेश्चन जो थोड़ा ज़्यादा स्टेटमेंट बेस्ड हैं वो आपको देखने को मिलते हैं सी टेट में, पर यहाँ पर दिए हुए हैं। आंसर कौन सा सही होगा? तो आपका ऑप्शन सर्वोत्तम विधि जो है वो ये है कि अपने देश के विभिन्न जो राज्य हैं उनके विभिन्न लोगों द्वारा खाए जाने वाले विभिन्न जो भोजन है, विविध भोजन है, उसके बारे में विद्यार्थियों को एक प्रोजेक्ट जो है वो दें, जिससे भोजन की सांस्कृतिक जो विविधताएं हैं वो आप जो है वो पढ़ा सकें। ये ऑप्शन फ्लैश कार्ड दिखाने से संबंधित था, दूसरा जो है चर्चा से संबंधित था और तीसरा सूचना एकत्र से संबंधित था, जो तीनों ऑप्शन नहीं होंगे। अगला प्रश्न 124, भारतीय संविधान जो है उसका अनुच्छेद तिरालीस ए उद्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की भागीदारी जो है वो किससे संबंधित है? राज्य सरकार, केंद्र सरकार, राजनीति के निदेशक सिद्धांत या भारतीय नागरिक के मौलिक अधिकार। बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो राज्य नीति के निर्देशित सिद्धांत आपका ऑप्शन सी वाला जो है वो सही होगा।
भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद तिरालीस ए है, ये उद्योगों के प्रबंध में श्रमिकों की भागीदारी किससे संबंधित है? तो नीति निर्देशक सिद्धांत जो है उससे जो है वो संबंधित है। और राज्य के नीति निर्देशक से जो सिद्धांत है किस से किस में आते हैं? तो अनुच्छेद 36 से इक्यावन में भाग दो के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न है आपका 125 कि निम्नलिखित समूह में से उस समूह को जो है वो चुनिए जिसमें खाना पकाने के तरीके जो है वो दिए गए हैं। सेक कर, उबाल कर, बेल कर, तल कर, भिगो कर, भून कर, सेक कर, तल कर, भून कर या उबाल कर, गूंथ कर, भून कर। खाना पकाने के तरीके के संदर्भ में पूछा गया है। आंसर की बात करते हैं इन चारों ऑप्शन में से, तो आपका सेक कर जो कि आपको ए और सी दोनों में दे रखा है, और आपका सेकने के बाद हम क्या करते हैं तो हम करते हैं तल कर, फिर तल के बाद क्या आपका आएगा तो भून कर। तो सी वाला आपका ऑप्शन सही होगा। जैसे इसको एग्जाम्पल से समझिए कि जैसे मक्का के जो भुट्टे होते हैं उनको आग में पहले सेका जाता है, फिर अगर आलू के संदर्भ में बात करें तो उसको तल कर उसके बाद जो है भून कर खाया जाता है। यानी ऐसा नहीं कि तीनों ही चीज़ें आपकी पकाने के में यूज़ होंगी, कहने का मतलब है खाना पकाने के तरीके में कौन सी यूज़ होती है। 126 प्रश्न है, हिमालय की सबसे बाहरी पर्वत श्रेणी कौन सी है? काली, शिवालिक, देहरादून या कुमाऊं? बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। हिमालय की सबसे बाहरी पर्वत श्रेणी। आंसर की बात करते हैं इन चार ऑप्शन में से, तो शिवालिक जो है ये हिमालय के सबसे बाहरी पर्वत श्रेणी है, बी वाला आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। शिवालिक हिमालय की सबसे बाहरी जो पर्वत श्रेणी है ये हिमालय का सबसे नवीनतम भाग भी है, इसको भी आप याद रख सकते हैं। 127 प्रश्न है, पसंद नापसंद के बारे में चर्चा करते समय किसी छात्र ने कहा कि मुझे और मेरी माँ दोनों को सांप खाना बहुत पसंद है। जब भी हमारी सांप खाने की इच्छा होती है तो हम किसी के पास होटल में जाकर लिंग हु फेन खाते हैं। तो ये छात्र कहाँ का हो सकता है? ये सीटेट में ही आपके सारी चीज़ें कोर्स में है, पर ये एनसीईआरटी बेस्ड है जो कि आपके पेपर में भी इस तरीके से पूछा जा सकता है। आंसर की बात करते हैं, उड़ीसा, अरुणाचल प्रदेश, असम या हांगकांग। तो हांगकांग आपका डी वाला जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। हांगकांग में खाया जाने वाला खाद्य पकवान है, सांप जो है इसको वहां पर खाते हैं। 128 प्रश्न, एक अक्ष या तने पर पत्तियों की व्यवस्था को क्या कहा जाता है? फाइलोटैक्सी, वर्नेशन, वेनेशन या फिर फाइटोटैक्सी। बताइए कौन सा इनमें से सही होगा। एक अक्ष या तने पर पत्तियों की व्यवस्था को क्या कहा जाता है? आंसर की बात करते हैं तो ए वाला आपका ऑप्शन फाइलोटैक्सी जो है वो कहा जाता है। ये व्यवस्था जिसमें किसी एक अक्ष या तने पर पत्तियां जो है वो व्यवस्थित होती हैं। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, कोशिकाओं के अध्ययन को क्या कहा जाता है? साइटोलॉजी, फिजियोलॉजी, न्यूलो न्यूक्लियोलॉजी या फिर सेलोलॉजी। बताइए इन चार ऑप्शन में से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो आपका साइटोलॉजी सही होगा। क्या कहते हैं? साइटोलॉजी कहते हैं कोशिकाओं का अध्ययन को, और जीवों की जो कार्य प्रणाली है और भाग हैं उनका अध्ययन क्या कहलाता है? तो वो आपका कहलाता है फिजियोलॉजी। तो ये दोनों में डिफरेंस होता है, वो भी ध्यान रखिएगा।
अगला प्रश्न, गंगा सागर मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है? तो ऑप्शन एबीसीडी में से उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल या महाराष्ट्र में आपका ऑप्शन पश्चिम बंगाल जो है वो सही होगा। गंगा सागर मेला प्रतिवर्ष मकर संक्रांति को मनाया जाता है। गंगा सागर द्वीप पश्चिम बंगाल में जो है वो स्थित है और ये जो द्वीप है आपका ये हुगली नदी के मुहाने पर स्थित है। 131 प्रश्न है, दांडेली वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में जो है वो स्थित है? उड़ीसा, महाराष्ट्र, गुजरात या फिर कर्नाटक। दांडेली वन्यजीव अभ्यारण्य जो है वो किस राज्य में स्थित है? आंसर की बात करते हैं इन चार ऑप्शन में से, तो कर्नाटक राज्य में आपका स्थित है दांडेली वन्यजीव अभ्यारण्य। आपका ऑप्शन डी जो है वो सही होगा। और एक और है आपका बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, वो भी बहुत पूछा जाता है, उसको भी ध्यान रखिएगा। वो भी कहाँ स्थित है? वो भी आपका कर्नाटक में ही जो है वो स्थित है बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, इसको भी जरूर ध्यान रखिएगा। 132 प्रश्न है कि भारतीय राजनीतिक पार्टी बसपा बीएसपी का पूरा नाम जो है वो क्या है? भारतीय समाज पार्टी, बहुजन समाज पार्टी, भारतीय संघ पार्टी या फिर बहुजन संघ पार्टी। कौन सा इनमें से सही होगा? आंसर की बात करते हैं तो आपका option Bahujan Samaj party, Bahujan Samajwadi party जिसको हम कहते हैं, ये आपका जो है वो सही होगा। इसके अलावा कुछ और पार्टी हैं जैसे कि आर जे डी, इसका पूरा नाम क्या होता है? तो इसका होता है राष्ट्रीय जनता दल, राजद इसको जो है वो कहते हैं। एक होता है आर एल डी, इसको क्या कहते हैं? राष्ट्रीय लोक दल। कुछ ऐसे नाम हैं जो आपको पता होना चाहिए। 133 प्रश्न है, निम्नलिखित में से पेट्रोलियम के सही अभिलक्षण जो है वो चुनिए। बदबूदार गाढ़ा गह, गहरे रंग का तेल या बदबूदार पतला पीला द्रव, अच्छी गंध का पतला नीला रंगीन द्रव या बिना गंध का गाढ़ा तथा गहरे रंग का तरल। आंसर की बात करते हैं कौन सा सही होगा? तो पेट्रोलियम जो है आपका बदबूदार और गह, गाढ़ा गहरे रंग का तेल होता है, ये इसकी विशेषता जो है वो होती है। 134 प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति के पद के लिए कौन जो है वो शपथ दिलाता है? गवर्नर जनरल, भारत के मुख्य न्यायाधीश, भारत के प्रधानमंत्री या भारत के उपराष्ट्रपति। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं ऑप्शन ए बी सी डी में से, तो भारत के राष्ट्रपति को राष्ट्रपति पद के लिए कौन दिलाता है? तो आप कहेंगे भारत का मुख्य न्यायाधीश आपका जो है वो सही होगा। मुख्य न्यायाधीश जो है ये संसद के केंद्रीय कक्ष में भारत के राष्ट्रपति को शपथ जो है वो दिलाता है। और भारत के राष्ट्रपति के चुनाव का उल्लेख किस आर्टिकल में है? तो 54 आर्टिकल में है। राष्ट्रपति का चुनाव अप्रत्यक्ष रूप में होता है, जिसे आनुपातिक प्रतिनिधित्व एकल संक्रमणीय मत पद्धति जो है वो कहा गया है। और राष्ट्रपति का चुनाव एक इलेक्ट्रॉल कॉलेज करता है, पूछा नहीं जाता है पर पूछा अधिकतर अनुपातिक वाला जो तरीका है वही जाता है, तो उसी को ध्यान रखिएगा। 135 प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने संप्रभुता के अद्वैत सिद्धांत जो है वो दिए थे? ऑस्टिन, डार्विन, अरस्तु, मार्क्स। बताइए कौन सा जो है वो सही होगा। संप्रभुता के अद्वैत सिद्धांत जो है वो दिए थे। इसके अलावा वीडियो पसंद आए तो लाइक भी अवश्य करते रहिएगा और लोग साथ शेयर भी करते रहिएगा ताकि और लोग भी जुड़ते रहें।
आंसर की बात करते हैं इन चार ऑप्शन में से, तो आपका ऑस्टिन जो है वो सही हो जाएगा। जॉन ऑस्टिन जो है ये एक अंग्रेज न्यायिक थे। इन्होंने विधि के दर्शन और विधि शास्त्र पर बहुत अधिक लेख लिखा है और इन्होंने ही विधिक प्रत्यक्षवाद के सिद्धांत के विकास में अपना जो योगदान है वो जो है वो दिया था। श्रम प्रभु-, श्रम प्रभुता के अद्वैत सिद्धांत में भी आपको इनका नाम जो है वो याद रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं। आरती एक पोस्टर पर एक बीमारी की रोकथाम से संबंधित निम्नलिखित सावधानियां जो है वो पड़ती है। अपने आसपास पानी को जमा ना होने दें, पानी के बर्तन, कूलर और टंकियों को साफ रखें। यदि कुछ जगह पर पानी इकट्ठा हो जाता है तो तेल का छिड़काव करें। स्वयं के बचाव के लिए जाली का प्रयोग करें। तो ये जो आपको पोस्टर में लिखी हुई सारी चीजें दिखाई दे रही हैं वो किस रोग से बचने या जागरूकता फैलाने से संबंधित है, ये आपसे पूछा गया है। डेंगू और आई फ्लू, टाइफाइड और हैजा, डेंगू और जापानी मस्तिष्क ज्वर या चेचक और मलेरिया। चलिए आंसर की बात करते हैं। तो डेंगू और जापानी मस्तिष्क ज्वर जो सारे आपको रोकथाम लिखे हैं इनसे संबंधित सावधानियां लिखी हैं। कुल मिलाकर मच्छर से आप कह सकते हैं जो रोकथाम है उससे संबंधित सावधानियां लिखी हैं। अगला प्रश्न देखते हैं 137, कौन सी नदी है जिस पर नर नारायण सेतु का निर्माण जो है वो किया गया? गंगा, ब्रह्मपुत्र, महानदी या गोदावरी? नर नारायण सेतु का निर्माण किस नदी पर जो है वो किया गया? आंसर की बात करते हैं इन चार ऑप्शन में से, तो इन चारों ऑप्शन में से ब्रह्मपुत्र आपका सही होगा। और अगर बात करें किस राज्य से संबंधित है तो असम राज्य में जो है ये आपका है नर नारायण सेतु। अगला आपका है 138 प्रश्न, ब्रह्मपुत्र नदी की निम्नलिखित उपनदियों की पश्चिम से पूर्व की ओर के क्रम में जो है वो लगाइए। लोहित, दिबांग, सुबनसिरी, तीस्ता और नीचे भी लिखा है इनका क्रम। तो आपको बताना है इनमें कौन सा जो है सही क्रम होगा। ब्रह्मपुत्र नदी की निम्नलिखित जो उपनदी है उनको पश्चिम से पूर्व की ओर क्रम। तो सबसे पहले इसमें आंसर की बात करते हैं तो आपका आएगा सबसे पहले ए आंसर 4 3 2 1, यानी नीचे से ऊपर के क्रम में है। आपका जो तीस्ता है वो सबसे पहले आएगा, फिर आपका सुबनसिरी, फिर दिबांग, फिर आपका लोहित। तो आपका आंसर यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? ए वाला आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखते हैं 139, सबसे प्राचीन वेद जो है वो कौन सा है? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। मैंने आपको एक क्वेश्चन कराया भी है कि जिस क्रम में आप इसको पढ़ते हैं बस उसी क्रम में सबसे प्राचीन में सबसे पहले ऋग्वेद को ही पढ़ते हैं, तो सबसे प्राचीन भी आपका ऋग्वेद है, यही आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। 140 प्रश्न है, तुंगभद्रा नदी किस साम्राज्य का भरण पोषण जो है वो करती थी? चोल, विजयनगर, वाकाटक या पांडे? बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। तुंगभद्रा नदी किस साम्राज्य का भरण पोषण जो है वो करती थी? आंसर की बात करते हैं तो आपका इन चारों ऑप्शन में से विजयनगर जो है वो सही हो जाएगा। विजयनगर साम्राज्य का भरण पोषण तुंगभद्रा नदी करती थी।
एक सौ इकतालीस प्रश्न है, विटामिन ऐसे पदार्थ हैं जो स्वस्थ रहने के लिए दवाई के रूप में लिए जाते हैं, पेशियों का विकास करके हमें ताकतवर बनाते हैं, हीनताजन्य रोगों से बचाव के लिए थोड़ी मात्रा में आवश्यक है, ये हमारी जो उपापचय दर है वो बढ़ाकर भार में कमी लाते हैं। तो भार में कमी से कोई मतलब ही नहीं है, दवाई के रूप में हम स्वस्थ रहने के लिए लेते नहीं हैं, पेशियों का विकास करके हम ताकतवर जो है वो किससे, विटामिन से नहीं बनते हैं, हम बनते हैं प्रोटीन से। तो हीनताजन्य रोगों से बचाव के लिए थोड़ी मात्रा में आवश्यक है, बस यही सी वाला आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। एक सौ बयालीस प्रश्न है, प्राथमिक स्तर का आकलन में होनी चाहिए अर्धवार्षिक और वर्ष के अंत में वार्षिक परीक्षा, साप्ताहिक तो नहीं आप कहेंगे तो ये तो ऑप्शन काट दीजिए। शिक्षार्थी और अभिभावक के साथ बांटे जाने वाले शिक्षक के सतत और असंरचित अवलोकन बिल्कुल गलत है। प्रत्येक सप्ताह में किए गए औपचारिक परीक्षण और खेल, ये भी आपका गलत है। अर्धवार्षिक और वर्ष के अंत में वार्षिक परीक्षा होनी चाहिए। प्राथमिक स्तर का आकलन, बार बार आप हर हफ्ते परीक्षा ले रहे हैं तो बच्चों पर भी बोझ पड़ता है। प्राथमिक स्तर की बात हो रही है तो आपका ए वाला आपका ऑप्शन सही होगा, अर्धवार्षिक और वार्षिक। अगला एक सौ तिरालीस प्रश्न है, मानचित्र को पढ़ने के लिए वांछनीय कौशलों में क्या शामिल है? अभिव्यक्तात्मक योग्यता को प्रदर्शित करने के लिए बेहतरीन संप्रेषण कौशल, या फिर स्थान दूरी और दिशाओं की सापेक्ष दूरी बेहतर समझने की योग्यता, बेहतरीन ड्राइंग से कोई मतलब ही नहीं है मैप को समझना, गणना और स्केच स्थिति का प्रयोग करने की भी कोई आवश्यकता नहीं है। इन दोनों ऑप्शन में बताइए कौन सा सही होगा। तो आप कहेंगे जब मानचित्र की बात हो रही है तो अगर स्थान दूरी और दिशाओं की सापेक्ष दूरी आपके अंदर समझने की योग्यता है तो मानचित्र को भी आप आसानी से पढ़ सकते हैं। तो बस बी वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। एक सौ चौवालीस प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे अभिप्रेरित पर्यावरण अध्ययन की कक्षा माना जाता है? कक्षा में अधिकतम उपस्थिति, शिक्षक जो है उनके द्वारा दिया गया उपचारात्मक जो शिक्षण है या उपचारात्मक कार्य है। तीसरा ऑप्शन है कक्षा में किया जाने वाला प्रश्नोत्तर, परीक्षण और ब्रेन स्टॉर्मिंग है, मस्तिष्क आलोड़न जिसको कहा गया है, और कक्षा में अत्यंत खामोशी। तो किसे आप अभिप्रेरित पर्यावरण अध्ययन की कक्षा जो है वो कहेंगे? आंसर की बात करते हैं इन चारों ऑप्शन में से, तो अभिप्रेरित के अंतर्गत आएगा कि कक्षा में अधिकतम उपस्थिति हो, ज़्यादा से ज़्यादा जब बच्चे अपनी उपस्थिति दर्ज करा रहे हैं तो क्लियर आपको दिखेगा कि बच्चे पढ़ाई के प्रति, अध्ययन के प्रति, पर्यावरण अध्ययन के प्रति अभिप्रेरित जो है वो हैं। और एक आंसर ये भी हो सकता है कि कक्षा में किया जाने वाला प्रश्नोत्तर, परीक्षण और ब्रेन स्टॉर्मिंग, तो ये दो आंसर हो सकते हैं। अब इन दोनों में बेहतर कौन सा आंसर होगा? अभिप्रेरित पर्यावरण अध्ययन की कक्षा, तो सी वाले ऑप्शन के साथ आप जाएंगे, क्योंकि अधिकतम जो उपस्थिति है जरूरी नहीं कि वो जो पर्यावरण अध्ययन है उसके प्रति ही वो अभिप्रेरित हो, हो सकता हो मिड डे मील के चक्कर में विद्यालय आ रहे हो, तो ये भी आपका रीजन हो सकता है। तो सी वाला आपका ज़्यादा बेहतर होगा, सी आंसर हो जाएगा। एक सौ पैंतालीस प्रश्न है, कोंकण रेल सीधे जोड़ती है मंगलोर और मुंबई को, कोच्चि और गोवा को, कोलम और कोझिकोड को, या अल्पुजा और मैंगलोर को। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। तो बताइए इनमें से कौन सा सही होगा, कोंकण रेल किसको किसको जो है वो जोड़ती है। आंसर की बात करते हैं तो भारत की जो वाणिज्य राजधानी के रूप में बोली जाती है वो है आपका मुंबई, और मंगलोर जो है इनको जोड़ती है, तो मैंगलोर और मुंबई आपका ऑप्शन सही होगा।
अगर बात करें इसकी लंबाई की तो 736 किलोमीटर लंबी जो है ये लाइन है, कहीं-कहीं दूरी 760 भी देखने को मिलती है। और इसमें कौन-कौन से राज्य आ जाते हैं तो आपके महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक ये सभी आ जाते हैं। ए वाला आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। 146 प्रश्न है कि कच्छ स्थान जो है उनमें वनस्पति के अपघटन के कारण उत्पन्न गैस जो है वो कौन सी है? Carbon monoxide, carbon dioxide, sulphur dioxide या फिर मीथेन। तो बताइए इन चार ऑप्शन में से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो आपका ऑप्शन वनस्पति के अपघटन के कारण उत्पन्न गैस जो है उसे हम कहते हैं मीथेन। डी वाला आपका ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, तो मीथेन गैस जो है वो उत्पन्न होती है। एक सौ सैंतालीस प्रश्न है, जैविक पर्यावरण में शामिल है उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक या फिर सभी। तो बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो जैविक पर्यावरण में उत्पादक भी आता है, उपभोक्ता भी आता है, अपघटक भी आता है। तो आंसर आपका उपरोक्त सभी यहाँ पर जो है डी वाला ही जो है वो सही हो जाएगा। एक सौ अड़तालीस प्रश्न है, जिन जनपदों में कौन सर्वाधिक वनाच्छादित है, इनमें जो जनपद दे रखे हैं निम्न जनपद में कौन सा जो है सर्वाधिक वन से ढका हुआ है, वन आच्छादित है? लखीमपुर खीरी, सोनभद्र, पीलीभीत या फिर चित्रकूट, कौन सा इनमें से सही होगा? आंसर की बात करते हैं ऑप्शन ए बी सी डी में से, तो आपका अच्छा प्रश्न है, याद रखिएगा सोनभद्र आपका जो है वो सही होगा। तो ये आपसे कब पूछा जाएगा, तो आप सोनभद्र लगाएंगे, उत्तर प्रदेश में पूछा जाएगा। यूपी में सबसे ज्यादा वन आच्छादित जनपद है आपका सोनभद्र। अगला प्रश्न देखते हैं आपका 149 कि विलयन पाठ की प्रायोगिक व्याख्या के लिए विलय के रूप में शिक्षक को कौन सा पदार्थ लेना चाहिए? नारियल का तेल, नारियल का पानी, पारा या फिर सोडियम क्लोराइड। विलयन पाठ जो है उसकी प्रायोगिक व्याख्या है, उसके लिए विलय के रूप में जो है शिक्षक को बताना है किसका प्रयोग करेगा, वो प्रयोग करेगा सोडियम क्लोराइड का। आपका डी वाला ऑप्शन सही होगा। विलय होता क्या है आपका? विलय होता है जिसको घोला जाता है। जैसे कि नींबू है आप पानी में घोलते हैं, चीनी है पानी में घोलते हैं, नमक है घुलता भले ना हो पर आप कहेंगे कि जब थोड़ा सा गर्म करके उसको घोलेंगे तो घुल जाएगा। मतलब कहने का है कि जिसको घोला जा सके वो विलय है। विलायक क्या होता है? जिसमें विलय को घोला जाए। अब ऐसे समझिए कि पानी है तो पानी क्या है? विलायक है। इसमें आप क्या कर रहे हैं, एक चम्मच NaCl डाले दे रहे हैं, सोडियम क्लोराइड डाले दे रहे हैं, तो सोडियम क्लोराइड क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका विलय। और ये जो आपका कंप्लीट बन जाएगा वो बन जाएगा विलयन। तो विलयन पार्ट को पढ़ाने के लिए यहाँ पर पूछा गया था, तो आपका ऑप्शन ये जो है वो सही हो जाएगा। अगला और लास्ट प्रश्न है इस पोर्शन का, उत्तर प्रदेश में वन संरक्षण की प्रक्रिया का आरंभ कब से हुआ? 1700, 1900, 1800 या फिर 1950।
तो ये क्वेश्चन हम आपसे सबसे लास्ट में पूछेंगे, जैसे कि सभी वीडियो में हम पूछते हैं प्रश्न। संस्कृत का प्रश्न हम इसलिए नहीं पूछेंगे कि कुछ लोग संस्कृत नहीं सब्जेक्ट के तौर पर लिए, इंग्लिश बहुत से लोगों ने ली है, तो उनके लिए भी क्वेश्चन हो जाएगा। अब चलिए हम बढ़ते हैं संस्कृत के प्रश्नों की तरफ। तो यहाँ पर भी सबसे पहले स्टार्ट जो है आपका एक गद्यांश से जो है या कुछ पैराग्राफ आप इसको कह सकते हैं उससे किया गया है। तो ये पैराग्राफ को नाम पढ़ करके डायरेक्ट प्रश्नों को पढ़ेंगे, प्रश्नों से ही हम आंसर को भी समझेंगे। तो 61 प्रश्न आपका है, दैवमपि किम पेक्षते। चार ऑप्शन दे रखे हैं, बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। दैवमपि ऊपर प्रश्न में क्लियर तरीके से लिखा हुआ है, यानी जो पैराग्राफ है पुरुषार्थम जो है वो पेक्षते, इसका मतलब है कि देवता जो हैं वो भी पुरुषार्थी को ही जो है वो चाहते हैं। पुरुषार्थी का मतलब जो वीर है, कायर को जो है वो नहीं, कायर मतलब होता है अपुरुषार्थी। तो आप समझ गए, इसमें पूछा है दैवमपि किम पेक्षते, कि देवता किसको चाहते हैं, तो आप कहेंगे पुरुषार्थम, पुरुषों को ही जो है वो चाहते हैं। पुरुषों का मतलब यहाँ पर पुरुष या महिला वाला पुरुष नहीं है, पुरुषार्थी आप कहेंगे कि पुरुषार्थी को ही जो है वो चाहते हैं। अगला है 62 प्रश्न, कै देवेन देयम इति वदन्ति, महापुरुषा, राजपुरुषा, का पुरुषा या सर्वे। बताइए कौन सा सही होगा। आंसर की यहाँ पर बात करते हैं तो आपका ऑप्शन का पुरुषा जो है वो सही होगा। यहाँ पर पूछ क्या रहा है कि के देवेन देयम, यानी कि जो देवता हैं वो भाग्य देने वाले हैं, वो किसने कहा है, इति वदंती, ये ऐसा किसने कहा है, तो आप कहेंगे ऐसा कायर पुरुषों ने कहा है। का पुरुषा, कायर पुरुष ने क्या कहा है कि जो देवता हैं वो भाग्य देने वाले हैं, ऐसा किसने कहा, तो का पुरुषा यानी कि कायर पुरुषों ने कहा। सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री प्रश्न कह रहा है कम निहत आत्मशक्त्या पौरुषम कुर्यात, तो दैवम उद्योगम दोषम या पुरुषम कहने का मतलब है यहाँ पर कि किसको छोड़कर जो है अपनी शक्ति से कर्म करो, तो आप कहेंगे दैवम यानी कि भाग्य को छोड़कर अपनी शक्ति से जो है वो पौरुषम कर्म, पौरुषम मतलब कर्म, कर्म जो है वो करो, तो आपका दैवम यहाँ पर सही होगा। 64 है कार्याणि केन सिद्ध्यन्ति, तो आपका यहाँ पर पूछा गया है कि कार्य जो है किससे सिद्ध होते हैं, तो भाग्य से, उद्यम से, मनोरथेन या बलेन, तो उद्यम से होते हैं यानी कि परिश्रम से ही जो है वो सिद्ध होते हैं। 65 प्रश्न है आपका मानवः किम प्रतिपद्यते, चार ऑप्शन है, तो यहाँ पर पूछा गया है जो मानव है वो किसके अनुसार जो है वो स्थिति प्रथा प्राप्त करता है, तो आप कहेंगे कर्म के अनुसार जो है स्वकर्म आप कह सकते हैं, आत्मकृतम कर्म, प्राणियों के जो कर्म होते हैं। ये पैराग्राफ पर बेस्ड क्वेश्चन थे। अब इसके बाद संस्कृत पर बेस्ड डायरेक्ट क्वेश्चन है कि कालिदास ने महाकाव्यों की रचना की है, 2, 3, 4 या 7, बताइए कौन सा सही होगा।
आंसर की बात करते हैं इन चारों ऑप्शन में से, तो कालिदास द्वारा रचित दो महाकाव्य हैं। ए वाला आपका ऑप्शन सही होगा। कालिदास संस्कृत भाषा के महान कवि थे, नाटककार थे और दो महाकाव्य इनके कौन-कौन से हैं? तो एक आपका है कुमार संभवम और एक आपका है रघुवंशम। तो ये दोनों आपको जो है वो याद होने चाहिए। कुमार संभव जो है इसमें कुमार का जन्म बताया गया है और जो रघुवंशम है इसमें टोटल 19 सर्ग हैं। राम का इसमें विशद वर्णन किया गया है। 19 में से 6 सर्ग इन्हीं से संबंधित हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। 67 प्रश्न है कि संस्कृत वर्णमालायाम दीर्घ स्वरस्य संख्या अस्ति। तो आपको बताना है जो संस्कृत वर्णमाला है इसमें दीर्घ स्वरों की संख्या कितनी है, 5, 13, 49 या 8। आंसर की बात करते हैं तो आपका इन चारों ऑप्शन में से 8 जो है वो सही होगा। संस्कृत वर्णमाला में दीर्घ स्वरों की संख्या टोटल 8 है। आ, ई, उ, री, ए, ए, औ एवं औ, तो ये टोटल 8 हो जाएंगे। 68 प्रश्न है, प्रश्न कि एक मात्रिक वर्ण कथ्यते, ह्रस्व, दीर्घ, प्लुता या व्यंजना। आपको बताना है एक मात्रिक जो वर्ण है उसको जो है वो क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं ह्रस्व स्वर। ए वाला आपका ऑप्शन सही होगा। एक मात्रिक स्वर इसलिए कहते हैं, एक मात्रा का समय लगता है इसलिए। द्विमात्रिक वर्ण कथ्यते, द्विमात्रिक वर्ण को क्या कहते हैं, ह्रस्व, दीर्घ, प्लुत या व्यंजन। बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। तो आप कहेंगे द्विमात्रिक वर्ण जो है वो दीर्घ, बी वाला आपका ऑप्शन जो है वो सही होगा। इनको ही द्विमात्रिक वर्ण भी जो है वो कहते हैं क्योंकि इनमें दो मात्रा का जो है वो समय लगता है। अगला है राजन शब्द का तृतीय बहुवचन का जो है वो रूप क्या होगा। तो राजन शब्द का तृतीय और बहुवचन, तो बहुवचन में सबसे साइड में कैसे रूप चलते हैं, तो आपका राजानः, फिर राज्ञः, फिर राजभि करके चलता है। तो राजभि आपका आएगा तृतीय बहुवचन में, जो कि आपको डी वाले ऑप्शन में दे रखा है, ये आपका सही हो जाएगा। 71 प्रश्न कह रहा है नदीसु शब्द रूप की विभक्ति और वचन जो है वो बताइए। तो नदीसु, अच्छा इस टाइप से सु वर्ग करके वर्ड किस में आता है, तो आपका बहुवचन में सप्तमी में आता है, क्योंकि ऐसे चलते हैं ना, नद्याः नदी, फिर नदी भी, फिर नदीभ्याम, फिर नदीभ्याम, फिर नदीनाम, और लास्ट सेकंड सप्तमी में आता है नदीसु, तो सप्तमी और साथ में बहुवचन, ये वाला आपका ऑप्शन सही होगा। अगला इनमें से व्यक्तिवाचक संज्ञा शब्द कौन सा है, गणः, श्यामः, हैदराबादः या शैशवम। बताइए कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो आपका श्याम आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा है, तो बी वाला आपका सही होगा। और यहाँ पर देखिए तो हैदराबाद भी आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा है, क्योंकि किसी व्यक्ति, स्थान या वस्तु का बोध कराने वाली जो संज्ञा होती है वो कहलाती है व्यक्तिवाचक। तो आपका यहाँ पर दो आंसर हो जाएंगे, ये दोनों ही आपका सही होगा। जो गण है ये आपका समूहवाचक संज्ञा है, शैशवम जो है ये अवस्था का बोध कराने के कारण भाववाचक संज्ञा है, ये भी दोनों पता होना चाहिए।
अगला प्रश्न है, याच धातु के विधिलिंग लकार प्रथम पुरुष द्विवचन का रूप जो है वो क्या होगा? तो बताइए। याच मतलब होता है मांगना, तो विधिलिंग लकार में जो चलते हैं उसमें प्रथम पुरुष द्विवचन में आपका आता है याचे याताम। इस टाइप से चलते हैं ना, याचेत फिर याचेताम फिर याचेयु, तो याचेताम आपका आएगा बीच में सेंटर में, तो सी वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। विधिलिंग लकार पूछा गया था, इस चीज का भी ध्यान रखिएगा। 74 कथ धातु लोट लकार मध्यम पुरुष बहुवचन का रूप जो है वो क्या होगा? चार ऑप्शन में से आंसर की बात करते हैं तो आप क्या कहेंगे, पहला वाला ही सही हो जाएगा, कथय ध्वम। ये जो है कथ धातु मतलब होता है कहना, उसके लोट लकार में पूछे गए थे, तो कथय कहत कथयतम और कथयत इस टाइप से चलते हैं। वैसे यहाँ पर कथय जो ध्वम लिखा है इसी को ही जो एक्चुअल में इस जिस रूप में चलते हैं, तो अन्य नाम लिख दिया इन्होंने, इसको लिखेंगे क्या, तो आपका कथयत लिखेंगे, क थ या ता, इस टाइप से। किसमें, लोट लकार मध्यम पुरुष और बहुवचन, क्योंकि चलते इस टाइप से कथयतु कथयताम कथयन्तु कथय कथयतम कथयत, तो कथयत आपका आता है मध्यम पुरुष और बहुवचन में। ये कथयतम जो है ये आपका आता है मध्यम पुरुष द्विवचन में, कथयताम जो है आपका आता है प्रथम पुरुष और द्विवचन में, और जो कथयेयुः करके आया है ये आपका लोट लकार में नहीं आता, ये विधिलिंग लकार में आता है प्रथम पुरुष बहुवचन में, क्योंकि विधिलिंग में चलते हैं ना कथयत कथयताम कथेयुः, ये आपका विधिलिंग में आता है। तो आंसर यहाँ पर कथयत अगर दिया होता तो ये आपको टिक लगाना है, बाकी इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग हो सकता हूँ मिसप्रिंट हो, बाकी होता आपका यही है कथयत। 75 है भूयः अव्यय किसका वाचक है, स्थान समुच्चय प्रश्न काल, बताइए कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं, भूया मतलब फिर या फिर अधिक, तो आपका ये जो शब्द होता है वो कालवाचक क्रिया विशेषण अव्यय शब्द है, और यहाँ पर डी वाला आपका ऑप्शन जो है वो कालवाचक के संदर्भ में काल सही हो जाएगा। 76 प्रश्न है, पथिकः वृक्षस्य अधः तिष्ठति, ये अव्यय जो है वो है पथिकः अधः तिष्ठति या वृक्षस्य, कौन सा सही होगा? तो आपका अधः जो है वो सही हो जाएगा, यानी कि जो पथिक है वो वृक्ष के अधः मतलब नीचे, तिष्ठति मतलब बैठा है, तो ये अव्यय यहाँ पर क्या है तो अधः है, अधः मतलब होता है नीचे जो है वो। अगला है 77 प्रेजते इत्यत्र का उपसर्ग, तो प्रेजते में कौन सा जो है उपसर्ग है, प्रेत, प्रेज, प्रे या फिर प्रा, बताइए कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो प्रा जो है आपका उपसर्ग होगा प्रेजते में, और प्रे प्लस प्रा प्लस एजते से जो है आपका बनता है प्रेजते करके, तो वो भी आपको यानी विच्छेद भी जो है पता होना चाहिए। 78 है श्रुति में प्रकृति और प्रत्यय आपको बताना है, श्रु प्लस सानच, श्रु प्लस सात्र, श्रु प्लस तीन या फिर श्रु प्लस कत, बताइए कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो श्रुति में प्रकृति और प्रत्यय आपका श्रु प्लस तीन है, ये आपका सही हो जाएगा। श्रुति में श्रु धातु का तीन प्रत्यय होगा, क्योंकि जिन शब्दों में तीन प्रत्यय होता है उसके शब्द में आखिरी में आपको ती देखने को मिलता है, ये इसकी पहचान होती है। तो तीन प्रत्यय में ती सही जो है वो रह जाता है, तो यहाँ पर आपका श्रु प्लस तीन जो है वो हो जाएगा। सेवेंटी नाइन है ता और नित्वम, ता और त्वा कत प्रत्यांत शब्द किस लिंग के होते हैं? पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग या इनमें से कोई नहीं। तो वे शब्द जो ना तो स्त्री ना पुरुष होने का बोध कराएं उसे क्या कहते हैं? आप कहेंगे नपुंसकलिंग। जैसे कि त्वा का आप एग्जाम्पल पठित्वा, कत प्रत्यय से संबंधित आपका लिखित्वा, तो ऐसे दो बन रहे हैं, ये दोनों जो है आपके नपुंसक लिंग में ही आएंगे। अस्सी प्रश्न है, मया गम्यते का कृतवाच्य में वाक्य बनता है अहम गच्छति, अहम गच्छसि, अहम अगच्छम या अहम गच्छामि, कौन सा सही होगा? बढ़िया प्रश्न है। आंसर की बात करते हैं तो आपका कृतवाच्य में बनेगा अहम गच्छामि, डी वाला सही होगा। अगला देखते हैं आपका 81, अतः इति कीदृशम पदम बताना है आपको, पुल्लिंगम, अव्ययम, स्त्रीलिंगम, नपुंसकम, कौन सा सही होगा? तो आपको बताना है कि जो अतः है ये आपका इनमें से क्या है। तो अतः आपका मतलब होता है इसलिए के संदर्भ में, तो ये जो है आपका होता है अव्यय। अव्यय होते क्या हैं? अव्यय होते हैं कि जो चाहे तीनों लिंग की बात हो, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग या नपुंसकलिंग, या सातों विभक्तियों की बात हो, तीनों वचनों की बात हो, सब में एक समान रहते हैं, बदलते नहीं हैं आपके लिंग के आधार पर या वचन के आधार पर, तो वो आपके कहलाते हैं अव्यय। तो अतः आपका अव्यय है, यही आपसे पूछा गया था। अगला है आपका 82, यद्यपि का संधि विच्छेद होगा, यद्य प्लस पी, या प्लस दपि, यदि प्लस अपि, यद प्लस अनि, कौन सा सही होगा? तो आपका यदि प्लस अपि सही होगा, सी वाला आपका ऑप्शन यद्यपि का संधि विच्छेद। ई प्लस आ मिलकर क्या बना रहा है? या बना रहा है। संधि कौन सी यहाँ पर है? तो आप कहेंगे यण संधि है। इसका सूत्र क्या होता है आपका यण संधि का? तो यण संधि का सूत्र होता है इको यणची। इको यणची का मतलब क्या होता है कि इक जो है उसके बाद अगर अच आ रहे हैं प्रत्याहार तो वो क्या बन जाता है आपका यण बन जाता है। जैसे इक में आपका आता क्या क्या है, तो इक जो है उसके प्रत्याहार में ई, उ, री और ली आता है, चार आते हैं। तो उसके बाद अगर कोई असमान अच है तो आपका या बन जाता है। यण का मतलब यण प्रत्याहार है, यण प्रत्याहार में यारा लावा आते हैं, या वारा ला। तो आपका जैसे ई जो है उसके बाद कोई आता है असमान अच तो आपका या बन जाता है। ऐसे ही उ जो है उसके बाद कोई असमान अच आता है तो वा बन जाता है। ऐसे ही रा, ऐसे ही ला। यहाँ पर कैसे बना है? तो यहाँ पर यद्यपि में दा जो है, यदि ई छोटा एक ई की मात्रा लग रही है, बिल्कुल। उसके बाद आपका क्या आएगा? तो आपका अपि आएगा। अपि जो है, कोई भी अपि जो आ रहा है, ये क्या है? ये असमान अच है। अच में आने पर ये आपको समझ में आ गया यण संधि है, और बनेगा क्या आपका? तो यद्यपि बन जाएगा, क्योंकि ये किसमें कन्वर्ट हो जाता है? या में कन्वर्ट हो जाता है। तो इस टाइप से यदि प्लस अपि यद्यपि जो है वो उसमें आ जाएगा। अगला देखते हैं आपका 83 प्रश्न, कि जिस समास में प्रायः दोनों पद जो है उनका अर्थ जो है वो प्रधान होता है, उसको क्या कहते हैं? द्विगु, बहुव्रीहि, द्वंद्व या तत्पुरुष। बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। जब दोनों पद प्रधान होते हैं तो हम कहते हैं दोनों पदों का अर्थ कहा गया प्रधान है, तो हम इसे कहते हैं द्वंद्व समास। सी वाला आपका सही हो जाएगा। और जिसमें पूर्व पद आपका और उत्तर पद दोनों प्रधान होते हैं, ये इसकी डेफिनेशन होती है, उसे कहते हैं द्वंद्व समास। अगला है ये साम ना विद्या ना तपो ना दानम, ये यहाँ पर जो विद्या है उसका विलोम क्या है? अविद्या, तपः, दानम या विद्वान, बताइए कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं इन चार ऑप्शन में से, तो आपका अविद्या जो है सही हो जाएगा, विद्या का विलोम। विद्या का मतलब है शिक्षा या ज्ञान, अविद्या का मतलब है अज्ञान। 85 प्रश्न है, अंबरम का पर्यायवाची श्रवणाः, इंदु, गजाननाः, अंतरिक्षम, कौन सा सही होगा? आंसर की बात करते हैं तो आपका अंबरम जो है इसका पर्यायवाची होता है अंतरिक्षम, तो आपका ऑप्शन ये डी वाला जो है सही हो जाएगा। बाकी ऑप्शन इंदु जो है इसको चंद्रमा को कहते हैं, गणेश जो है उनको गजानन कहते हैं, श्रवण जो है ये कर्ण का पर्यायवाची होता है। 86 है, अभिज्ञ का समानार्थी क्या होता है? जानकार, अभिनेता, भिक्षुक या फिर नवाकिफ, कौन सा सही होगा? तो अभिज्ञ का समानार्थी आपका होता है जानने वाला। अभिज्ञ कहते किसको? जानने वाला, दाता, कुशल आदि। तो ए ऑप्शन आपका यहाँ पर जानकार जो है वो सही हो जाएगा। अभिनेता आपका क्या होता है? जो रंगमंच पर नाटक करता हो, नट भी हम कह सकते हैं। भिक्षुक आप जानते हैं भिक्षुक को, और नवाकिफ आपका होता है अनजान, अज्ञात या फिर आप कहेंगे अपरिचित। और ऐसे थोड़ा सा इसको अलग-अलग करिए तो ना वाकिफ, वाकिफ मतलब होता है किसी को जानना, और आप कहते हैं हम उससे वाकिफ नहीं है, यानी हम उसे जानते नहीं हैं। 87 है, हरि बैकुंठ में रहता है, इसका संस्कृत में अनुवाद क्या होगा? बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो आपका सी वाला सही होगा, हरि बैकुंठम आवसति, ये जो है आपका सही होगा। 88 प्रश्न है, अशुद्ध क्या है? अयम रामा, इयम बालिका, सा गौ, एस पया, कौन सा सही होगा? आंसर की बात करते हैं तो एस पया जो है आपका सही होगा, जो कि यहाँ पर अशुद्ध पूछा गया था। एतत् जो है, एतत् नहीं एस पया लिखा है, यहाँ पर आपका विसर्ग और लगेगा तो एसह पयाहा करके ये आपका बनेगा, तब आपका जो है ये सही होगा। 89 सेकंड लास्ट प्रश्न इस वीडियो का, वैदिक छंद में कितने छंद मुख्य माने गए हैं? 7, 8, 5 या 3, बताइए कौन सा सही होगा।
आंसर की बात करते हैं तो वैदिक छंदों में मुख्य सात छंद जो है वो माने गए हैं, ये आपका सही होगा। कौन कौन से हैं? तो पहला आपका है गायत्री, दूसरा आपका है उश्रिक, तीसरा आपका है अनुष्टुप, चौथा आपका है बृहति, पांचवा आपका है पंक्ति, छह आपका है त्रिष्टुप और सातवां आपका है जगती। तो ये आपके टोटल सात छंद मुख्य माने गए हैं वैदिक छंदों में। पहला इसका गायत्री था, लास्ट जगती था। ऐसे भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि इसमें प्रथम कौन सा है, लास्ट कौन सा है, ये भी ध्यान रख सकते हैं। अगला और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न देखते हैं, इसके बाद एक प्रश्न हम आपसे पूछेंगे, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक न एक प्रश्न पूछते हैं। नब्बे प्रश्न है, एकः सहयात्रिका गवाक्ष समीपे आसीना भवान गवाक्षम पिहितुम इच्छति भवान ता तम कथम अनुरोध करोति। चार ऑप्शन है, बताइए कौन सा इसमें से सही होगा। एक इसका अर्थ क्या है कि एकः सही सहयात्रिका एक सहयोगी गवाक्ष समीपे आसीना यानी कि खिड़की के पास बैठा था। आगे भवान गवाक्षम पिहितुम इच्छति यानी कि आपकी इच्छा जो है खिड़की को बंद करने की होती है। भवान तम कथम अनुरोध करोति यानी कि आप उससे अनुरोध क्या करते हैं, इस टाइप से पूछा गया है। तो इन चारों ऑप्शन में से आंसर की बात करते हैं, ए सही होगा। भवता गवाक्षम पिहितुम शक्यते वा यानी कि आप उससे अनुरोध करते हैं कि क्या आप खिड़की को बंद करना चाहते हैं। तो वही यहाँ पर पूछा गया है कि आप क्या अनुरोध जो है वो करेंगे। सभी प्रश्न हुए हमारे समाप्त। अब एक प्रश्न आपके लिए भी, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं, पर वीडियो अभी तक आपने लाइक ना किया हो सभी लोग वीडियो को लाइक भी करते रहिएगा, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा और टेलीग्राम चैनल से अभी तक ना जुड़े हो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Balaji Study Adda सर्च करके भी टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। तो ये आपका है इस वीडियो का प्रश्न, जो कि हमने पर्यावरण के सबसे लास्ट वाला जो प्रश्न था उसको जो है आपके लिए रखा था। इसका आंसर आपको वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके बताना है। इन चारों ऑप्शन में से कौन सा सही होगा। उत्तर प्रदेश में वन संरक्षण की प्रक्रिया का प्रारंभ जो है वो कब से हुआ? 1700 से ईस्वी, 1900 ईस्वी, 1800 ईस्वी या 1950। आंसर हम इसका अगले वाली क्लास में देखेंगे। तो सभी लोग अपना आंसर वीडियो के मेन कमेंट में बताइएगा। लाइव टाइमिंग दोपहर के तीन बजे, शाम के आठ बजे, तो लाइव आकर भी वीडियो आप देख सकते हैं, प्रश्नों की प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आज को में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।